अरे हां हां सचमें ये कबार से जगाड की हुए plantar हैं वो कैसे चलो मैं बताती हूँ हई मैं हुँ आपकी krafter आशू आज हम करने वाले हैं कबार से जगाड जिसके लिए मैंने अपने कबार से तीन वेट ईजी के डबबे निकाले और इसके बहुत अच्छे से clean करने के बाद तो इसके लिए मैंने पांच कलर यूज की आपको बाइट कलर का अगर पहला कोड रहेगा तो सारी कलर अच्छी से ब्राइड होके निखर के आएंगे इन तीनों को मैंने कलरने के पद जो मैंने फस्ट कलर किया उसमें इतना जरूरी नहीं है बैक साइड क्योंकि कवर हो समझ में आ रहा था जो मुझे एजी लग रहा था जिससे मेरा टाइम जादा ना लगी ब्लैक कलर की आउटलाइन करने के बाद मुझे लगा यह बहुत ही प्यारा लग रहा है थोड़ा निखर के आ रहा है तो मैंने थ्री लाइंस नीचे कर दी दन मुझे इनकंप्लीट सा थोड़ा लग रहा था तो मैंने उपर गोल्डन टज दे दिया जिसी बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा था वीडियो में पता नहीं मुझे आपको कैसा लग रहा है बट मुझे यह सामने से देखने में बहुत अच्छा लग रहा था मेरे पास नहीं काफी टाइम से ही थोड़ा सा मज़ा नहीं आया मुझे शायद करने नहीं आ रहा था मैंने फर्स टाइम किया था या कैसा यह आपने अगर यूज किया है तो मुझे जरूर बताने यह कैसे यूज किया जाता है क्योंकि मैंने यूज किया तो मुझे मज़ा नहीं आया तैन मैंने राणी एन कि फ्लावर्स बनाएं जो कि मुझे थोड़ा सा जो भी मुझे एजी लग रहा था मैं करते जा रही थी जब तक मैं यह पेंट कर रही हूँ तब तक आप मुझे कमेंट करके यह बता दो कि मुझे नेक्स्ट कपाड से क्या जोगाड करके बनाना चाहिए वीडियो मैं बहुत कन्फ्यूज हूँ यार कि मुझे क्या बनाना चाहिए तो जल्दी से कमेंट करके बता दो दनीदर उदर गोल्डन टच देने के बाद यह डिजाइन जो है ना लीफ वाली यह मुझे काफी टाइं से करूँगी तो ज्यादा इजी रहेगा तो फाइनली यह हमारा वनके हो गया रेडी अगर अगर